अस्सलाम वालेकुम। आज की रिकॉर्डिंग का मेन मकसद ये है कि Stock Market से किस तरीके से लाखों रुपया कमाया जा सकता है। तो इसके लिए मैं मेन जो है वो तीन पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूँगा। अगर आपने अभी तक जो है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें। Stock Market से अर्निंग के लिए जो मेन तीन पॉइंट्स हैं उसमें पॉइंट नंबर वन ये है कि हमने देखना ये है कि जो Stock Market का इंडेक्स है उसका लेवल क्या है, Stock Market के इंडेक्स का लेवल। नंबर टू, Stock Market में इन्वेस्टमेंट के लिए आपने किस सेक्टर को चूज करना है। नंबर थ्री, जिस कम जिस सेक्टर को आपने चूज किया है उसमें जिस कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं उसका प्रोफाइल क्या है। तो तीन बातें हमने की हैं, इंडेक्स क्या है ओवरऑल, नंबर टू आपने किस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करनी है, नंबर थ्री जिस कंपनी को आपने चूज करना है उसका प्रोफाइल क्या है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये हम आए पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे और इसके बाद ये हम गए हैं डाटा पोर्टल पे। तो यहाँ पे हमने देखना ये है कि मेन जो स्टॉक, ये यहाँ पे डिफरेंट जो है वो आपको ये सेगमेंट्स में इंफॉर्मेशन नज़र आ रही है। यहाँ पे एक तो ये है आपका, ये जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ये Stock Market का इंडेक्स है आज का। तो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ 28 अप्रैल 2020 को। तो ये जो इंडेक्स गिवन है ये 32,553 पे है। तो इसमें ये जो साथ में हाईलाइट किया गया है कि 238, ये बताया जा रहा है कि इतना इतने पॉइंट जो है ये आज के दिन मार्केट जो है वो ऊपर गई है। अब नंबर वन मैंने ये कहा कि हमने इंडेक्स को देखना है। तो अब इस इंडेक्स की ये हिस्ट्री है, यहाँ पे ये एक दिन के लिए यहाँ पे आ रहा है कि इस पूरे दिन में इंडेक्स का लेवल क्या रहा है। यहाँ पे देखें कि 32,314 है और इस लेवल पे अगर हम देखें जो इसका ये मैक्सिमम लेवल था एक दिन का, तो यहाँ पे 32,631 पे थी मार्केट। अब इसमें अगर हम एक ही दिन की देखें तो उसके बाद ये यहाँ पे ऑप्शन है कि एक मंथ की हम मार्केट का जो इंडेक्स है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो मिनिमम था वो 28,000 था। उसके बाद जो इस पूरे मंथ में जो मैक्सिमम है वो ये बत्तीस तैंतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे है। और अगर हम इसको सिक्स मंथ पे देखें तो हमें ये डिफरेंट पिक्चर नज़र आ रही है। और मैं अब इसको ले जा रहा हूँ फाइव ईयर पे। फाइव वाई मीन्स फाइव ईयर कि पिछले पाँच सालों में इस इंडेक्स का लेवल क्या रहा है। तो ये एक मिनिमम लेवल यहाँ पे नज़र आ रहा है 2016 में इकतीस हज़ार पे, और उसके बाद यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है ये उनतीस हज़ार पे है। इसके बाद यहाँ पे मार्केट सत्ताईस हज़ार पे गई है। तो अगर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसके लिए बेस्ट लेवल ये है कि जब आपकी मार्केट का जो लेवल है वो डाउन हुआ है। तो और यहाँ पे मार्केट जो है वो बड़ी अप है, 51,000 पे है। तो यहाँ पे हमने इन्वेस्टमेंट के लिए नंबर वन जो हमने ये देखा कि जब भी मार्केट में, जब भी या किसी भी मुल्क में कोई क्राइसिस आते हैं, जैसे अभी कोरोना का इशू आया हुआ है, तो इसकी वजह से मार्केट में रिसेशन है। तो मार्केट ऑलमोस्ट जो है वो ग्लोबल रिसेशन है ये, जिसमें इंडस्ट्री सारी जो है वो लॉकडाउन है, बिजनेस एक्टिविटीज़ जो है वो बंद है। तो इस वजह से ये एक शॉर्ट टाइम के लिए मार्केट में जो है वो डाउनफॉल नज़र आ रहा है। तो इन दिनों में मार्केट में इन्वेस्टमेंट के लिए ये गोल्डन टाइम है कि जब मार्केट डाउन है तो हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑलमोस्ट एक साल के बाद मार्केट जो है वो फोर्टी प्लस पे चली जाएगी, फोर्टी थाउजेंड पे। तो ये मार्केट का वॉल्यूम गिवन है, लो ये था, हाई ये था, ये इसका टोटल वॉल्यूम है। उसके बाद हमने यहाँ पे अगर हम इसी साइड पे देखें तो जो पहला पॉइंट था वो मैंने आपको बता दिया कि आपका जो के एस सी हंड्रेड पे जो इंडेक्स था उसका हमने लेवल देखना है। नंबर टू, दूसरा पॉइंट ये है कि हमने ये देखना है कि इस आपने इन्वेस्टमेंट किस सेक्टर में करनी है। तो अगर हम सेक्टर वाइज देखें तो उसके लिए हमारे पास डिफरेंट पॉइंट्स हैं। इस सेकंड पॉइंट में नंबर वन कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या हैं, कि अगर तो गवर्नमेंट ने कोई रिसेंटली पॉलिसी जो इकोनॉमिक पॉलिसी दी है, जिसमें अभी अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री के लिए कोई पैकेज अनाउंस किया है, तो अब उस पैकेज के थ्रू अगर हम देखें तो जो बेस्ट स्ट्रेटजी है वो ये है कि कंस्ट्रक्शन वाली जो इंडस्ट्री है उसमें इन्वेस्टमेंट की जाए, जैसे उसमें सीमेंट इंडस्ट्री है या स्टील इंडस्ट्री है। तो अगर हम सीमेंट इंडस्ट्री को देखें तो या इसके बाद हमने ये देखना होता है कि गवर्नमेंट अगर किसी भी सेक्टर को कोई रिलीफ दे रही है तो इसका मतलब है उस सेक्टर की जो ग्रोथ है या उस सेक्टर की जो इंडस्ट्री है उससे रिलेटेड वो जो है वो अप होगी या उसमें उसका जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा होगा या उसमें जो है वो बेहतरी आएगी। तो कंपनी को चूज करने के लिए फिर अब देखिए सेक्टर को सपोज हमने चूज कर लिया कि हमारे पास फ़र्ज़ करें कि हमने जो है वो चूज किया, यहाँ से हम देखेंगे सीमेंट सेक्टर हमने अगर लिया है तो सीमेंट सेक्टर में यहाँ से हम देखते हैं कि एस सी हंड्रेड में कौन कौन सी फर्म्स हैं या कौन कौन सी फैक्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये मेपल लीफ है, डीजी सीमेंट है, फिर ये पॉयनियर सीमेंट है, फौजी सीमेंट है, चिराट सीमेंट है, कोहाट सीमेंट है और ये लकी सीमेंट है। तो अब हमने जो सेकंड पॉइंट था वो ये था कि हमने अब सेक्टर को चूज करना था, तो वो फर्ज करें कि हमने चूज कर लिया कि सीमेंट इंडस्ट्री है, कि सीमेंट सेक्टर में हमने इन्वेस्टमेंट करनी है, या इसके अलावा एक दूसरा सेक्टर भी है जैसे स्टील सेक्टर है, तो उस सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट की जा सकती है क्योंकि वो भी उसी से लिंक्ड है। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं जो है वो सीमेंट का ही बता रहा हूँ। तो इसमें हमने फ़र्ज़ करें कि ये लकी सीमेंट को चूज़ कर लिया, तो हमने इसकी ये शेयर प्राइस है 454 और ये इसमें ग्यारह रुपये जो है वो कल अप हुआ है। और इसके बाद ये इसका जिस तरह से इंडेक्स का लेवल था उस तरह से इसका सारे का सारा ये दिया हुआ है। तो एक चीज़ हमने ये देखनी है कि जिस कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करें उसका वॉल्यूम जो है वो कितना है, उसमें ट्रेडिंग कितनी होती है। ऐसा ना हो कि आप एक ऐसी कंपनी को चूज करें जिसका वॉल्यूम बहुत कम ट्रेड होता है, और अगर आपके पास बहुत ज़्यादा शेयर्स हों तो उसमें उस शेयर्स को जो है वो दोबारा फरोख्त करने में जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसका वॉल्यूम भी ठीक है, ऑलमोस्ट पाँच छः लाख से ऊपर हो तो वो बेहतर है। अब ये इसकी ओपनिंग प्राइस है, इसकी हाई प्राइस गिवन है और इसकी ये लो प्राइस गिवन है। तो इसको हम वन मंथ में अगर देखें तो इसका जो बेस्ट टाइम था वो ये था 353, लेकिन अगर हम इसको तीन सालों पे देखें तो इसका मैक्सिमम लेवल 900 से भी ऊपर था। और इसके बाद अगर हम इसको पाँच सालों में देखें तो इसका जो प्राइस लेवल है वो 969 मैक्सिमम है। और अगर हम इसकी एवरेज देखें तो वो ऑलमोस्ट जो है वो 500 के अराउंड है इसकी एवरेज। तो 500 तक इसकी जो है वो नॉर्मल जो है वो एवरेज प्राइस होगी। और जैसे ये वाले रिसेशन से हम निकलेंगे तो जो कंपनी का ये प्राइस लेवल है ये भी गेन कर जाएगा इसका। और उसके बाद जो मेन पॉइंट था कि इसकी इसका प्रोफाइल हमने देखना है, इसका मेन प्रोफाइल क्या है। यहाँ पे देखें लिखा हुआ है एनुअल, तो ये एनुअली हमारे पास आ जाएगा कि 2019 में अगर हम देखें तो इसकी ये सेल गिवन है और ये सेल जो है वो थाउजेंड में है। यहाँ पे ये आ, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ साथ साथ कि ये थाउजेंड में गिवन है, ये इसकी सेल है और ये इस कंपनी का प्रॉफिट है 2019 का। उसके बाद इसी तरह से ये देखें 2018 में प्रॉफिट ज़्यादा था, 17 में उससे भी ज़्यादा था। तो जो 2016 और 17 के साल थे उसमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री उरूज पे थी, तो उस टाइम पे जो है वो इसकी सेल भी बेहतर थी। और उसके बाद अगर यहाँ पे देखें इसके बाद गवर्नमेंट ने टैक्सेस जो हैं वो बढ़ा दी हैं, तो उसके बाद इनकी सेल तो ज़्यादा है लेकिन इनका ओवरऑल जो है वो प्रॉफिट कम होता जा रहा है। और अगर हम ये अर्निंग पर शेयर देखें ईपीएस, तो ये थर्टी टू रुपीज़ है और यहाँ पे थर्टी सेवन था और इससे पहले फोर्टी टू था। तो इसका मतलब है सत्रह के बाद इसमें जो है वो डिक्लाइन शुरू हुआ है। तो अगर हम इसकी आखिरी दो क्वार्टर्स की रिपोर्ट देखें तो ये हमारे पास क्वार्टरली डाटा आ गया। ये जो 2020 का क्वार्टर पहला था उसमें इसका जो प्रॉफिट था वो ये था, और उसके बाद उसमें वो इम्प्रूव हो रहा है। और ये अगर हम थर्ड क्वार्टर को देखें तो इसका जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये था कि इस कंपनी को हमने देखना है कि इसकी सेल क्या है, इसका जो प्रॉफिट क्या है और इसकी अर्निंग पर शेयर क्या है। और इसके बाद यहाँ से हम ये देख सकते हैं कि इस कंपनी का जो ग्रास प्रॉफिट है उसका जो चेंज उसमें आ रहा है वो कितना है। तो 29 परसेंट इसमें चेंज आया है, 29 परसेंट इजाफा हुआ है इसके ग्रास प्रॉफिट में। 2018 में अगर हम देखें तो 35 परसेंट इजाफा हुआ था और अगर हम 17 में देखें तो 46 परसेंट इजाफा था और अगर हम 2016 में देखें तो वो 48 परसेंट इसमें इजाफा था। तो ये गवर्नमेंट की कुछ टैक्सेस की पॉलिसीज थी जिसकी वजह से इसका जो प्रॉफिट है वो थोड़ा सा उसमें डिक्लाइन आ रहा था। तो उसके बाद अगर हम नेट देखें तो भी ऐसे ही है। तो अब क्योंकि गवर्नमेंट ने जो है वो पैकेज अनाउंस किया है तो इसके बाद इस इंडस्ट्री में जो है वो इम्प्रूवमेंट होगी। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें कि इसकी जो अर्निंग पर शेयर ग्रोथ है वो 14 परसेंट कम हुई है। यहाँ पे 2018 में 10 परसेंट कम हुई है और यहाँ पे जो है वो 5 परसेंट जो है वो इंक्रीज हुई थी। तो अगर हम यहाँ पे 17 से 17 में देखें तो 5 परसेंट इसने गेन किया था, अर्निंग पर शेयर इसका ज्यादा हुआ था और 18 में 10 परसेंट कम हुआ। इसका मतलब है कि टोटल जो कम हुआ है वो 15 परसेंट है। और इसके बाद हम यहाँ से जो है वो इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स देख सकते हैं और उसकी डिटेल यहाँ पे गिवन है। और यहाँ पे एक चीज़ और है कि ये क्वार्टरली रिपोर्ट इस कंपनी की जो है वो सारी की सारी यहाँ पे मेंशन की हुई है। अगर मैं इसको एक रिपोर्ट को ओपन करूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ, और यहाँ पे हमने एक ये देखना होता है कि इस कंपनी की जो एक्सपोर्ट्स हैं उसका क्या लेवल है। तो अगर तो इसकी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बेहतर हैं, तो अभी आपको पता है कि इन हालात में एक्सपोर्ट्स भी ऑलमोस्ट बंद हैं। तो अगर इसकी ये इसका पूरी की पूरी क्वार्टरली रिपोर्ट है, यहाँ से जो है वो आप इसका प्रॉफिट, इसकी एक्सपोर्ट्स, इसकी सेल, इसकी डोमेस्टिक लेवल पे सेल क्या है, कंपनी का प्रोफाइल क्या है, तो ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आप देख सकते हैं। ये सारे का सारा ओवरव्यू गिवन है कि कितनी इन्होंने प्रोडक्शन की है और किस तरीके से जो है वो प्रोडक्शन को डिक्लाइन कर रहे हैं या ज़्यादा कर रहे हैं, और ओवरऑल इनका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो किस तरीके से इंक्रीज कर रहा है या डिक्लाइन कर रहा है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो यहाँ से देखी जा सकती हैं। जो मेन तीन पॉइंट थे वो मैंने आपको बता दिए हैं कि मेन था कि हमने इंडेक्स को देखना है। नंबर टू मैंने ये बताया कि हमने सेक्टर को चूज करना है सरमायाकारी के लिए। नंबर थ्री मैंने बताया कि कंपनी का हमने प्रोफाइल देखना है। और जब आप सेक्टर को चूज करेंगे तो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि उसमें गवर्नमेंट की पॉलिसीज हमने देखनी है, या आपका जो फ्यूचर में इस बिजनेस का प्लान है वो देखना है, या इस फ्यूचर में जो है वो इस बिजनेस की ग्रोथ क्या आपको चांसेस क्या नजर आ रहे हैं कि वो उसका फ्यूचर ब्राइट है, उसमें प्रोडक्शन ज़्यादा होगी या उसकी सेल ज़्यादा होगी। तो ये जो सारी की सारी चीज़ें हम ये देख सकते हैं। इसके अलावा जो इस सेक्टर का डिटेल एनालिसिस है कि हम अगर सीमेंट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें किस कंपनी को चूज किया जाए या किसके जो शेयर्स हैं वो ज़्यादा खरीदे जाएं, तो ये मैं इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मैं डिटेल में बताऊंगा कि सीमेंट सेक्टर में हमारे पास जो है बेस्ट कंपनीज कौन सी हैं। उसके बाद अगर हम इस पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन सेक्टर को देखें तो स्टील इंडस्ट्री जो है उसमें हमारे पास जो है वो बेस्ट ऑप्शंस कौन कौन सी हैं, और किस में हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कैपिटल गेन कर सकते हैं या अपना जो प्रॉफिट मार्जिन है वो ज़्यादा कर सकते हैं, या जो हमें क्वार्टरली डिविडेंड मिलेगा वो किस तरीके से जो है वो हम इंक्रीज कर सकते हैं। तो अगर हम एक चीज़ बताना मैं भूल गया हूँ कि जो कंपनी का डिविडेंड है कि वो आपको जो क्वार्टरली मिलता है उसको भी देखा जा सकता है कि कंपनी जो है वो कितने परसेंट अपने जो अर्निंग पर शेयर है उसमें से कितने परसेंट जो है वो आपको डिविडेंड जो है वो शेयर होल्डर्स को देती है। तो वो भी आप रिपोर्ट जो है वो देख सकते हैं, वो भी गूगल पे जो है वो या कंपनी के प्रोफाइल पे अवेलेबल है। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम जो है वो डिटेल सीमेंट का एनालिसिस करेंगे कि सीमेंट सेक्टर में हम किस इंडस्ट्री को चूज़ कर सकते हैं या किस सेक्टर को हमने जो है वो किस इंडस्ट्री में किस फर्म के हमने जो है वो कंपनी के शेयर्स को ख़रीदना है। तो अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।